नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. अगर कोई मुझे असॉल्ट राइफल देता है और अगर वो ये उम्मीद करता है कि मैं उस असॉल्ट राइफल का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कर सकूंगा, तो सामने वाला व्यक्ति गलत है, क्योंकि ना ही तो मुझे असॉल्ट राइफल चलाने आता है, ना ही तो मेरे पास किसी भी तरीके का कोई एक्सपीरियंस है, ना ही तो वो मेरे प्रोफेशन से मैच करता है। तो कहने का मतलब है कि भले आप ukraine के फोर्सेस को मोस्ट एडवांस वेपन दे दें, लेकिन अगर किसी भी तरीके से उनका एक सफिशिएंट नंबर ऑफ आवर्स अगर ट्रेनिंग में नहीं इन्वेस्ट हुआ रहेगा, तो किसी भी तरीके से उस वेपन का वो उस तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे जिस तरीके से उनसे एक्सपेक्ट किया जा रहा। अगर आप सिंपली यहाँ से भी एक साल कॉन्टिन्यूसली अगर आप अखबार पढ़ते हैं, तब भी आपको समझ में आ जाएगा कि एग्जैक्टली डिप्लोमेसी का इम्पोर्टेंस क्या होता है, और जब आप या आपका देश जब डायरेक्टली वॉर में उतरता है तो उसका नुकसान कितना होता है। भले यहाँ पे russia और ukraine war में है और जहाँ पे russia एक एडवांटेजियस पोजीशन पे है, लेकिन इस बात से कहीं कोई इनकार नहीं कर सकता है कि russia को भी काफ़ी डैमेज हुआ है। और जहाँ पे बात किया जाए ukraine के बारे में, तो ये एग्जैक्टली कह पाना मुश्किल है कि ukraine इस वॉर डैमेज से किस तरीके से बाहर निकलेगा। और उसके बाद अगर बात किया जाए तो वेस्टर्न कंट्रीज, यूएस मोर और लेस ukraine को कॉन्टिन्यूअस तरीके से वेपन्स वगैरह सप्लाई कर रहे हैं। लेकिन एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, जितना अनाउंसमेंट किया जा रहा है यूएस या वेस्टर्न कंट्रीज़ के द्वारा, उतना ukraine को वेपन्स नहीं भेजा जा रहा। कहने का मतलब है कि लमसम आप इसको कुछ इस तरीके से समझ लें कि ukraine को उतना ही वेपन्स भेजा जा रहा है जिस वेपन का इस्तेमाल करके वो russia के साथ वॉर में बना रहे। तो कहने का मतलब है कि russia को कमज़ोर करने के चक्कर में वेस्टर्न कंट्रीज़ और यूएस ukraine को कमज़ोर कर दिए हैं। और 2019 में जब Zelenskyy प्रेसिडेंट बनते हैं तो उसके पहले उनके पास कोई भी पॉलिटिकल पावर को संभालने का कोई एक्सपीरियंस नहीं था। तो इस चीज़ को आप समझिए कि आप कभी एमएलए भी नहीं बने हैं और डायरेक्टली आपको प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति बना दिया जाता है, तो आपके लिए कोऑर्डिनेट करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। और उसके बाद अगर किसी भी तरीके से अगर आपके सुपरविजन में अगर आपका देश वॉर में जाता है तो आपको एग्जैक्टली ये समझ में नहीं आएगा कि आपको एग्जैक्टली करना क्या है। और अगर यूएस अगर आपको प्रेसिडेंट बनाया है तो यूएस के भी अपने इंटरेस्ट हैं। तो कहने का मतलब है कि खुशी-खुशी, अ, Zelenskyy प्रेसिडेंट तो बन गए, लेकिन उनको ये नहीं मालूम था या उनको अभी ये समझ में नहीं आ रहा कि किस तरीके से इस वॉर को ख़त्म किया जाए। और मे भी जब इतिहास लिखा जाएगा तो प्रेसिडेंट Zelenskyy को काफ़ी नेगेटिव तरीके से लिखा जाएगा, क्योंकि जितने भी जो सिविलियंस का कैजुअल्टीज़ हो रहा या जो आर्म्ड फोर्सेस का कैजुअल्टीज़ हो रहा, इसके सिर्फ और सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी Zelenskyy की ही बनती है। इसी महीने के 27 तारीख को यानी कि ट्यूसडे को यूएस के द्वारा दिया गया F-16 fighter jet क्रैश हो जाता है। अब एग्जैक्टली ये कह पाना मुश्किल है कि ये F-16 क्रैश हुआ है या इसको मार के गिराया गया है, इसके बारे में अब तक कोई भी पुख्ता खबर नहीं है। लेकिन एक जो कंफर्म्ड खबर है वो ये है कि F-16 और साथ में फाइटर जेट का नुकसान होना ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा नुकसान है। जहाँ पे एक तबका तो ये कह रहा कि फ्रेंडली फायर में F-16 को रॉकेट्स वगैरह लग जाते जिसके कारण ये क्रैश हो जाता है। कुछ का ये कहना है कि किसी भी तरीके से टेक्निकल ग्लिच के कारण F-16 क्रैश हो जाता है। जो भी हो, बॉटम लाइन यही है कि F-16 क्रैश हो गया है और बहुत सिलेक्टेड पायलट्स को यूएस के द्वारा और भी अलग-अलग वेस्टर्न कंट्रीज़ के द्वारा ट्रेनिंग दिया गया था। उसमें से एक जो, जो F-16 क्रैश हुआ है उसके जो pilot का जो निक नेम था या कॉल नेम था वो Moonfish था। इनके बारे में कहा जाता है कि ये काफ़ी केपेबल pilot थे। तो अगेन कहने का मतलब है कि एक तो इनके पास बहुत सिलेक्टेड नंबर ऑफ पायलट्स थे, उनका भी नुकसान हुआ और F-16 fighter jet का भी नुकसान हुआ। तो कहने का मतलब है कि अगर आप सिंपली अगर आप एक महीने का अगर आप आर्टिकल्स को अगर आप पढ़ना शुरू करेंगे russia ukraine war के बारे में, तब भी आपको समझ में आ जाएगा कि ये वॉर कंप्लीट तरीके से ukraine हार गया है और कोई मतलब कोई जादू सा ही होगा जिसके कारण ukraine इस वॉर को जीत पाएगा। और फिलहाल के हिसाब से व्लादिमीर पुतिन के पास कोई भी ऐसा वजह नहीं है कि वो ukraine के शर्तों पे इस वॉर को रोकें। और उसके बाद क्या है कि russia और ukraine के वॉर में जितने भी जो वेस्टर्न कंट्रीज़ ukraine को सपोर्ट कर रहे हैं, उन सब देशों का जो वेपन्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है प्लस यूएस का, ये लोग भर भर के ukraine को वेपन्स दे रहे हैं। इनको कुछ वैसे भी वेपन्स दिए जा रहे हैं जो वेपन अभी भी अंडर सुपरविजन है या किसी भी तरीके से वो अभी भी ट्रेनिंग पीरियड में है। तो जो समझने वाली बात है वो ये है कि russia ukraine war को एज एन एडवांटेज देखा जा रहा है वेपन्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के द्वारा, जहां पे वो अपने जो प्रोडक्ट्स है उसको लाइव एक वॉर में टेस्ट करेंगे और जो भी कमियां रहेंगा उसको वो नोट करेंगे और उसको कोशिश करेंगे हटाने का। तो कहने का मतलब है कि आपको वॉर में भेज के आपके देश का इस्तेमाल किया जा रहा, आपके ज़मीन का इस्तेमाल किया जा रहा, और ये चीज़ Zelenskyy को या तो दिखाई नहीं पड़ रहा या तो शायद वो अब इस पोजीशन में रहे ही नहीं है जहाँ पे वो किसी भी तरीके से russia के russia के सामने वो घुटने टेकें या किसी भी तरीके से russia से कहे कि चलो इस वॉर को ख़त्म करते हैं। और जहाँ तक बात किया जाए जिस F-16 को या जो F-16 क्रैश हुआ है उसके बारे में, तो russia ने कहा है कि जो भी इस F-16 को मारा है उसे russia 170,000 का प्राइज़ देगा या गिफ्ट देगा। तो ये सारे जो बात होते हैं ये सब अपने आप में काफ़ी एम्बैरेसिंग मोमेंट होता है किसी भी देश के लिए। और उसके बाद जो एक कॉमन सेंस वाली बात है वो ये है कि आप सोचिए कि अगर आपका देश ढाई साल से वॉर में है, आपका देश कोई भी नॉर्मल एक्टिविटी नहीं कर पा रहा और कहीं ना कहीं वो जो पूरा एटमॉस्फेयर बन के बना होगा अभी जो ukraine में, वो कहीं ना कहीं प्रेसिडेंट Zelenskyy को काफ़ी परेशान करता होगा। तो कहने का मतलब है कि एक बहुत ही बड़ा ट्रस्ट फैक्टर भी डेवलप हो गया है। F-16 fighter jet का क्रैश होना, उसके बाद Zelenskyy अपने एयर चीफ, एयरफोर्स के जो चीफ होते हैं उनको वो फायर कर देते। तो कहने का मतलब है कि एक तो Zelenskyy के पास एग्जैक्टली इनको कैसे मैनेज करना चाहिए सिस्टम, उनको ये समझ में नहीं आ रहा, और उसके बाद अगर कोई भी नुकसान हो रहा है तो उस नुकसान के लिए वो मिल बैठ के बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि डायरेक्टली अपने मन से किसी को भी फायर कर दे रहे हैं और किसी को नए पोजीशन पे ला के रख दे रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि ऑलरेडी Zelenskyy इतना ज़्यादा डिस्ट्रस्ट में फंसे हुए हैं कि उनको ये समझ में नहीं आ रहा होगा अभी एग्जैक्टली कि किस तरीके से इस पूरे सिचुएशन को ओवरकम किया जाए। अब आप इस चीज़ को एक तरीके से समझ के देखिए कि जिस एयरफोर्स के चीफ को हटाया गया है उनका कहीं ना कहीं एक जो लगाव होगा या जो एक अटैचमेंट होगा Zelenskyy के साथ, वो भी ख़त्म हो गया होगा। और ऐसे ऐसे अगर आप आर्टिकल्स पढ़ने शुरू करेंगे तो आपको बहुत सारे और भी इंफॉर्मेशन मालूम पड़ेंगे, जहाँ पे आप सिंपली कह सकते थे कि Zelenskyy डायरेक्टली व्लादिमीर पुतिन से बात करते और ये कहते कि चलो ठीक है, आपके हमारे बीच में जो भी मसला है उसको हम ख़त्म करते हैं। लेकिन शायद जिस तरीके से Zelenskyy को प्रेसिडेंट बनाया गया, Zelenskyy के पास ऐसा कोई भी मौका नहीं होगा जहां पे वो अपने मन से कोई भी डिस्कशन कर सकते होंगे व्लादिमीर पुतिन के साथ। इसीलिए ज़रूरी होता है कि देश का जो फॉरेन पॉलिसी रहे वो इंडिपेंडेंट रहे। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.